bihar के rohtas में 50 साल पुराने 60 फुट लंबे पुल की चोरी का मामला सामने आया था। अब इस मामले में पुलिस ने आठ लोगों को गिरफ्तार कर लिया है। इसके साथ ही इस पूरे कांड को अंजाम देने वाले मास्टरमाइंड राधेश्याम सिंह का भी पर्दाफाश हो गया है। पुल चोरी की यह घटना नासरीगंज प्रखंड के आदर्श ग्राम अमियावर में हुई थी, जो आरा कैनाल पर बना था। यह पुल आधे दर्जन गांवों को जोड़ता था। हैरान करने वाली बात यह है कि राधेश्याम सिंह ने ही पुल चोरी की घटना की एफआईआर दर्ज कराई थी। आइए जानते हैं कौन है राधेश्याम सिंह और कैसे उसने इस पूरे कांड को अंजाम दिया। राधेश्याम सिंह कैमूर जिले के कुदरा थाना क्षेत्र के फुली गांव का निवासी है। वो करीब दो साल से rohtas जिले में सासाराम में सोन नहर अवर प्रमंडल नासरीगंज SDO के पद पर तैनात था। पुल चोरी के लिए उसने पूरी योजना बनाई थी और एक स्थानीय नेता कल्याण भारद्वाज को भी अपने साथ मिला लिया ताकि कोई बवाल खड़ा ना हो। आरजेडी नेता कल्याण भारद्वाज अमियावार गांव का रहने वाला है। लोगों को इस बात की भनक तक नहीं थी कि उनके बीच इतना झालमेल होने वाला है। जानकारी के मुताबिक 50 साल पुराना यह पुल जर्जर हालत में था, इसीलिए इस पर लोगों की आवाजाही नहीं हो रही थी। ऐसे में राधेश्याम सिंह ने दिमाग लगाया और पुल को ही गायब कर दिया। राधेश्याम सिंह ने सोचा क्यों न एक हजार किलो लोहे को बेच दिया जाए। पुलिस ने आरोपी से चोरी कांड में इस्तेमाल किए गए बुलडोजर, पिकअप वैन, दो किलो लोहा, दो गैस सिलेंडर और दो गैस कटर को बरामद किया है। पुलिस के मुताबिक आरजेडी शिव कल्याण ने अपराधियों को बचाने के लिए SDO से दस हजार रुपये लिए थे। आरोपी राधेश्याम सिंह ने अपने विभाग के कुछ कर्मचारियों को इस चोरी के लिए तैयार किया था। इसके बाद तय समय पर जेसीबी, कटर वगैरह लेकर वह सब मौके पर पहुंच गए। पुलिस चोरी को अंजाम देने वाले सभी सरकारी कर्मचारियों ने अपना परिचय मजदूर के तौर पर दिया, जिसमें उन्हें किसी के विरोध का सामना नहीं करना पड़ा। इसके बाद ये चोर सारा माल उड़ाकर ले गए। राधेश्याम सिंह को लग रहा था कि पुल जर्जर है और किसी के काम का नहीं है और लोगों की आवाजाही भी इस पर नहीं है, तो इस कांड को आसानी से अंजाम दिया जा सकता है और वो आराम से बच जाएगा। लेकिन यही गलती उसको भारी पड़ गई और उसके इस कांड का भंडाफोड़ हो गया। फिलहाल राधेश्याम सिंह पुलिस की हिरासत में हैं, उस पर पुलिस या कार्रवाई शुरू हो चुकी है।
जनज्वार जनता की मीडिया।